हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Vk Sir Masti में। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि 15 प्रकार के जो आपका कागजात तैयार करने के लिए जो आदेश दिए गए हैं, बिहार विधानसभा में दिलीप कुमार जायसवाल जी जो मंत्री है भूमि राजस्व विभाग के, ये आपको आदेश दिए कि इन अगर 15 कागजात के में से कोई अगर कागजात आपके पास होता है तो आपके ज़मीन का सर्वे आपके नाम पर करा दिया जाएगा। इन 15 प्रकार के कोई भी एक कागजात होना जरूरी है, लेकिन ये 15 प्रकार के कौन-कौन से कागजात हैं, ये आपके पास उपलब्ध है या नहीं है, इन सभी को आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर वो 15 प्रकार के कौन से कागजात है जो आपके पास उपलब्ध है या नहीं। अगर नहीं है तो ये आपको उपलब्ध कराना होगा, चाहे जैसे भी हो, तब जाकर के आपका ज़मीन आपके नाम पर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके कमेंट में आपका जो भी प्रश्न होगा कीजिएगा, या इनमें से कोई कागजात आपके पास अगर है तो भी बता दीजिएगा कि आपके पास कौन सा कागजात है, उसका देखा जाएगा। सबसे पहले फर्स्ट नंबर में आपके कागजात की बात की जाए तो है आपका लगान रसीद। लगान रसीद का मतलब होगा कि जो आप लगान भरे होंगे, मालगुजारी जिसको बोलते हैं, उसका अगर छह प्रति अगर रसीद होगा तो वो भी अगर आप जमा कराते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, भूमि सर्वे हो जाएगा। सेकंड नंबर में आपका कह रहा है कि म्यूटेशन। म्यूटेशन का मतलब हो गया आपका दाखिल खारिज। दाखिल खारिज का अगर पेपर रसीद अगर होगा तो उसका भी अगर कॉपी आप लगा देते हैं तो उस वो हो जाएगा। दो नंबर हो गया। तीन नंबर में आपका कह रहा है कि दस्तावेज या केवाला या डीड हो। दस्तावेज मतलब समझ रहे हैं, जो जमीन खरीदे उसका जो पेपर रजिस्ट्री ऑफिस से बन करके निकलता है और वो रजिस्ट्री पेपर आप अगर दिखा देते हैं भूमि सर्वेक्षण विभाग को तो आपका जमीन आपके नाम पर सर्वे करा दिया जाएगा, या उसी को केवाला बोलते हैं, अंग्रेजी में उसको डीड बोलते हैं, ठीक है। चार नंबर में आपका करें कि मूल प्रति खतियान। जैसे मान लीजिए कि बाप दादा का जमीन है, पुश्तैनी है, पैतृक संपत्ति है, तो उसका अगर खतियान आपके पास है तो भी आप ये लगा दीजिएगा तो आपका सर्वे हो जाएगा। उसके बाद पाँच नंबर में कह रहे हैं कि पिछला सर्वे कागज। पिछला सर्वे हुआ था कब, जब अठारह सौ नवासी में आपका हुआ था, सीएस हुआ था और आरएस हुआ था। सीएस वाला आपका हो गया कैडेस्ट्रल सर्वे, आरएस वाला हो जाएगा आपका रिविजनल सर्वे। अगर दोनों सर्वे में से किसी सर्वे जो पिछला साल वाला, पिछले वर्ष का जो होगा, उसमें का कोई अगर कागजात आपके पास प्रूफ में है तो वो कागजात आप दे सकते हैं भूमि विभाग के उसके बाद कह रहे हैं कि छः नंबर में, छः नंबर में आपका कोर्ट का ऑर्डर, कोर्ट का ऑर्डर का मतलब समझ जाइए, ये हो गया कि किसी ज़मीन का अगर कार्यक्रम अभी कचहरी में या कोर्ट में आपको चल रहा है, वहाँ से कोई आपको, वहाँ से कोई पूरा फाइनली निर्णय नहीं मिला है, फिर भी उसके कुछ पेपर वहाँ से आपको कुछ मिला हुआ है जो ऑर्डर के रूप में है, अगर वो भी दिखा देते हैं कि इस ज़मीन पर विवाद चल रहा है और इस ज़मीन का ऑर्डर यहाँ से कोर्ट से आपको मिला है, तो वो आपका सर्वे हो जाएगा। उसके बाद सात नंबर में कह रहा है कि विवादित डिग्री कागज, मान लीजिए कि किसी ज़मीन पर मुकदमा चल रहा था और उस मुकदमे चलने पर उसका कागज डिग्री हो गया, मान लीजिए किसी के पक्ष में ज़मीन को क्या किया गया, सुनवाई कर दिया गया, तो वो डिग्री का कागज अगर आपके पास है तो वो डिग्री का कागज आप लगा सकते हैं। अभी आपका सात गो हुआ, आठ अभी बाकी है। आठवें नंबर में कह रहा है कि खतियान का नकल, नकल समझ रहे हैं, उसका प्रिंट आउट अगर नकल निकाल लेते हैं तो अगर नकल भी है आपके पास, अगर ओरिजिनल नहीं है तो नकल भी निकाल के दे दीजिएगा तो आपके पास हो जाएगा। उसके बाद करें कि नौ नंबर में जमाबंदी की कॉपी, जमाबंदी समझ रहे हैं, जिनके नाम पर जमीन की एक जमाबंदी होती है, एक नंबर होती है, उस जमाबंदी के अंदर बहुत सारे जमीन होते हैं, खाता होते हैं, उस खाता के अंदर में जो आप जमीन है आपका दादा पदा परदादा का है या किसी से खरीदे हैं, खरीदे होंगे तो आपके पास दस्तावेज होगा, और दादा परदादा का होगा तो जब जमाबंदी अगर दिखा देते हैं तो उससे भी आपका जमीन सर्वे हो जाएगा। उसके बाद कह रहे हैं कि दस नंबर में पैतृक संपत्ति के प्रमाण पत्र, यानी कि बाप दादा का संपत्ति है वो किस रूप में आपको मिल रहा है ये आपको प्रमाण देना होगा, यानी कि आप उनके कौन हैं। मान लीजिए कि परदादा के आप पोते हैं कि बेटे हैं कि नाती है, इसका प्रमाण आपको देना होगा। आप दादा, अपने दादा का संपत्ति है तो पोते का प्रमाण लगा दीजिएगा तो आपका वो भी हो जाएगा। उसके बाद करें ग्यारह नंबर में नक्शा प्लॉट, यानी कि मान लीजिए कि जिस जमीन को आप कब्जा करके जोत बोध आबाद कर रहे हैं, जिस पर रह रहे हैं, उस जमीन का अगर नक्शा आप दिखा देते हैं, नक्शा का फोटो कॉपी खींच करके अमीन से मांग करके उसको कॉपी एक करा लीजिएगा दस रुपया के, अगर वो लगा देते हैं तो उससे भी आपको क्या हो जाएगा, जमीन सर्वे हो जाएगा। बारह नंबर में कह रहे हैं कि बंटवारा नामा, अगर बंटवारा नामा आपके पास है, मान लीजिए कि या आप अपने घर परिवार के सहमति से या अंचल से या प्रखंड से या पंचायत सचिव मुखिया किसी के द्वारा से अगर आप बंटवारा बना करके, शेड्यूल बना करके आप अपने पास रखे हुए हैं, अगर वो बंटवारा नामा दिखा देते हैं कि आपके हक में कौन सा ज़मीन है तो ये ज़मीन आपके नाम पर कर दिया जाएगा। उसके बाद कह रहा है कि एलपीसी, एलपीसी के अंतर्गत हो गया कि जैसे मान लीजिए कि किसी ज़मीन के ऊपर आप दस्तावेज जमा करके लोन लिए हैं, बैंक द्वारा अगर लोन ले लिए हैं तो लोन लेते समय आप कागजात जमा किए होंगे तो उसका भी प्रति कॉपी अगर लगाते हैं लोन वाला और कागजात, तो इसके माध्यम से आपके नाम पर सर्वे हो जाएगा। उसके बाद चौदह नंबर में है भूमि संबंधित कागज, यानी कि भूमि संबंधित यानी कि जमीन से संबंधित अगर कोई कागजात आपके पास में है, कोई चीज <coughs> पुराना से पुराना होगा।
फटा होगा, आधा चिरकुट भी होगा, जैसा भी होगा, अगर आप वो दिखा देते हैं तो भूमि संबंधित आपका भूमि सर्वे आपके नाम पर हो जाएगा। ये भूमि मंत्री दिलीप कुमार जायसवाल जी का पूर्ण रूप से निर्देश है, नोटिस जारी किया गया है। उसके बाद आपका करें कि पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर में करें कि जन्म प्रमाण पत्र देना होगा। मान लीजिए कि दादाजी का जमीन है, परदादा का जमीन है, तो परदादा का जमीन अगर पोते के नाम पर करवाना है तो दादाजी का क्या करना होगा, जन्म तिथि आपको उसमें देना होगा। उनका प्रमाण होना चाहिए कि ये किस साल में इनका जन्म हुआ था, किस साल में मृत्यु हुआ था, उसका प्रमाण पत्र लगा दीजिए। और जिसके नाम पर करवाना है वो अपने क्या करेगा कि आधार कार्ड लगा देगा कि आप किसके बेटे हैं, उनके पिताजी का क्या नाम था, ये प्रूफ हो जाएगा कि उनके दादाजी का लड़का ये थे, उनके लड़के के बेटे ये है जो पोता के रूप में उपस्थित हुए हैं, तब जा करके आपका जमीन आपके नाम पर होगा। तो ये पंद्रह प्रकार के जमीन जो कागजात है, इस कागजात में से आपको कोई भी कागजात क्या करना है, जमा कर देना है प्रपत्र दो के साथ। अगर नहीं मिल रहा है तो भूलेख अभिलेख भूलेख डॉट गवर्नमेंट डॉट इन पर जाकर के दस रुपये दे करके आप अपने कागजात को निकलवाएंगे और ये कागजात आप जमा करेंगे। जमा करने के बाद आपका सर्वे हो जाएगा। तो ये बहुत ही आसान अगर कहा जाए तो फैसला लिया गया है, निर्णय लिया गया है कि पंद्रह प्रकार में से कोई भी अगर आपके पास कागज है तो आप कागज वो लगा दीजिए और जमीन अपने नाम सर्वे करा लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर नए विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।